अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम कुछ बेसिक kitchen tools डिस्कस करेंगे जो अगर आपके पास हों तो जहां आपके काम में आसानी होती है वहीं आपका बहुत सारा टाइम भी सेव होता है। आज की वीडियो किचन में यूज़ होने वाले कुछ मैनुअल चॉपर के बारे में है और इसके पार्ट टू में मैं आपके साथ इलेक्ट्रिक टूल्स के बारे में भी डिस्कस करूंगी। तो आज मैं आपको अपने किचन में मौजूद मैनुअल चॉपर्स का रिव्यू दूंगी और इनकी प्राइस वगैरह को भी हम डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ इनका प्रॉपर यूज़ भी आपको बताऊंगी। तो चलिए फिर हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पे न्यू हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो थम्स अप दें और बेल आइकन को पुश कर दें ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो आपको मिलती रहे। फ्रेंड्स, ये हैं मेरे किचन में मौजूद कुछ मैनुअल चॉपर्स। चलिए वन बाय वन हम इनको डिस्कस करते हैं और देखते हैं कि इनमें से कौन सा ज़्यादा बेस्ट है और ये कैसे यूज़ होते हैं। ये फर्स्ट चॉपर जो आपके सामने है ये है chilli pepper and dry fruit chopper. Dry fruit को चॉप करने के लिए ये सबसे बेस्ट है। मुझे आज तक इससे कोई और अच्छा ड्राई फ्रूट के लिए चॉपर नहीं मिला। ड्राई फ्रूट के साथ साथ आप इसमें वेजिटेबल भी चॉप कर सकते हैं, लेकिन पर्सनली मुझे इसमें ड्राई फ्रूट चॉप करना ज़्यादा पसंद है। टू पार्ट्स में ये बना हुआ है। ये इसकी बेस है, इसमें चीज़ें चॉप होने के बाद कलेक्ट होती हैं और ये इसके कटर हैं और ये नॉब है जिसको हम घुमाते हैं और चीज़ों को बहुत ही आसानी से चॉप कर लेते हैं। अभी मैं आपके सामने कुछ वेजिटेबल्स और ड्राई फ्रूट इसमें चॉप करूंगी और आपको दिखाऊंगी कि ये कितना अच्छा काम करता है। अदरक, लहसुन या सब्ज़ मिर्चें इसके अंदर बहुत ही ज़बरदस्त चॉप होती हैं। तो ये मैंने आपके सामने कुछ लहसुन इसके अंदर डाला है और इसको हम चॉप करेंगे। बस थर्टी सेकंड्स में ही इसको चलाने से लहसुन चॉप हो गया और ये देखें कितना ज़बरदस्त चॉप हुआ है। इसी तरह से ये अपनी एक वीडियो के लिए मैंने इसमें ड्राई फ्रूट्स चॉप किए थे और आपके सामने ही है ये। इसमें बहुत ही ज़बरदस्त ड्राई फ्रूट चॉप होते हैं, ना तो बहुत ही बारीक करता है ये उनको और ना ही बहुत मोटे। तो आइडियल किस्म के नट्स अगर आपने चॉप करने हैं तो उसके लिए ये चॉपर बेस्ट है। इसको मैंने 450 की रेंज में बाय किया था, लेकिन अब इसकी जो प्राइस है वो 500 तक है। तो अगर आप इसको परचेज़ करते हैं तो आपके किचन में ये एक बहुत ही अच्छा एडिशन होगा। और सेकंड जो मेरे पास कटर है वो है फ्रेंच फ्राइज़ कटर। बहुत सारे लोगों के पास तो ये होगा ही सही। इसमें बहुत ज़बरदस्त फ्रेंच फ्राइज़ कट होते हैं। स्पेशली मॉर्निंग में जब बच्चों के लंच के लिए मुझे फ्रेंच फ्राइज़ काटने होते हैं, टाइम भी कम होता है, तो बस जल्दी से मैं अब पोटैटोज़ को पील करती हूँ और इसमें डालकर फ्रेंच फ्राइज़ काट लेती हूँ और विद इन नो टाइम मेरे फ्रेंच फ्राइज़ तैयार हो जाते हैं। जैसा कि ये आपके सामने मैं काट रही हूँ, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के फ्रेंच फ्राइज़ कट होते हैं। इससे टाइम भी सेव होता है और काम भी आसानी से हो जाता है। मेरे पास ये एनेक्स कंपनी का है और मैंने इसको थर्टीन हंड्रेड की रेंज में बाय किया था। अभी भी इसकी प्राइस थर्टीन टू फोर्टीन हंड्रेड के दरमियान है। तो बस अगर आपके बच्चे या घर वाले फ्रेंच फ्राइज़ के शौकीन हैं तो फिर आप इसको बाय कर ही लें। अब थर्ड कटर जो मेरे पास है वो है मल्टी वंडर। इसके नाम से ही ज़ाहिर है ये मल्टीपर्पज़ है। इसमें आप chipping, slicing, shredding, garnishing, grating, paring सब कर सकते हैं और बहुत ही ज़बरदस्त ये काम करता है। अभी मैं आपके सामने ये सारा करके दिखाऊंगी। कुछ इस तरह के बॉक्स में ये होता है और सारे कटर इसी बॉक्स के अंदर हैं। ये जो फर्स्ट आपको नज़र आ रहा है ये स्लाइसिंग के लिए है। इससे बहुत ज़बरदस्त आप स्लाइस काट सकते हैं। ये जो सेकंड मैं आपको दिखा रही हूँ ये गार्निशिंग के लिए है। इससे आप वेजिटेबल को बहुत ही ज़बरदस्त कट कर सकते हैं और सैलड्स वगैरह की गार्निशिंग कर सकते हैं। उसके बाद ये जो थर्ड है ये ग्रेटिंग के लिए है। ये आपके सामने मैं ग्रेट करूँगी, बहुत ही ज़बरदस्त वेजिटेबल को ग्रेट करता है। और ये जो कटर है ये अगर आप यहाँ पर लगा देंगे तो इससे आप फ्रेंच फ्राइज़ ईज़िली काट सकते हैं। और ये सिट्रस फ्रूट के जूस के लिए है। बहुत ही ज़बरदस्त मैनुअल तरीके से आप जूस एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं ऑरेंज वगैरह का इसके ज़रिए। अभी ये मेरे पास ग्रेप फ्रूट है और मैं आपके सामने इसका जूस एक्सट्रैक्ट करने लगी हूँ। तो बस इसको हल्का सा पुश करें और ईज़िली जूस जो है वो निकल जाएगा और स्टेन होकर नीचे चला जाएगा बाउल में। जूस वगैरह को एक्सट्रैक्ट करने के लिए जब हम इलेक्ट्रिक जूसर का यूज़ करते हैं फिर उसके बाद उसकी वॉशिंग और वो भी एक अलग ही झंझट होता है। तो ये बड़ा हैंडी सा है, इससे आराम से हम सिट्रस फ्रूट का जूस निकाल सकते हैं। तो देखिए आपके सामने मैंने बहुत ज़बरदस्त और यमी सा ग्रेप फ्रूट का जूस तैयार किया है। अब इसके बाकी के कटर्स को भी यूज़ करते हुए मैं आपको वेजिटेबल्स को कट करके दिखाती हूँ। तो पहले इस कटर के ज़रिए हम स्लाइसिंग कर लेते हैं। इस तरह से आपने इस पीस को लगाना है और उसके बाद आपने ईज़िली स्लाइस काट लेने हैं। तो जब भी मुझे स्लाइसिंग करना होती है तो मैं इसको यूज़ करते हुए बहुत मज़े के स्लाइस काट लेती हूँ, चाहे मुझे लंबे काटने हों या गोलाई में काटने हों, बहुत ही ज़बरदस्त स्लाइस इससे तैयार होते हैं। ये देखिए पोटैटो को भी मैंने आपके सामने काटा। तो चिप्स वगैरह को तैयार करना हो अगर तो मैं इसी का यूज़ करती हूँ। ये इसके साथ पुशर अवेलेबल होता है जिस पर किसी भी वेजिटेबल को अटैच करके आप स्लाइसिंग या ग्रेटिंग कर सकते हैं। अगर आपका एक्सपीरियंस हो तो इसके बगैर भी किए जा सकते हैं या फिर इस तरीके से जैसे मैंने किया आप लगाएं और आराम से आप चिप्स वगैरह के लिए स्लाइस को काट लें तो बहुत ही ज़बरदस्त और थिन स्लाइसेस करते हैं इसके साथ। और अब इसी के साथ ये वाला जो मैंने कटर अटैच किया है इसके ज़रिए हम फ्रेंच फ्राइज़ काट सकते हैं। फ्रेंच फ्राइज़ आप चाहें तो थिन भी काट सकते हैं और थोड़े मोटे भी काट सकते हैं।
ये देखिए जी, अगर आप ये प्लेट साथ लगाएंगे तो इस तरह से थिन आपके फ्रेंच फ्राइज़ कटेंगे और अगर आप मोटे वाले काटना चाहते हैं तो इस प्लेट को हटा दें तो फिर आपके फ्रेंच फ्राइज़ मोटे कटोंगे। तो आपने देखा कि कटर तो हमने एक ही यूज़ किया, लेकिन उसको डिफरेंट तरीके से ऑपरेट करके हमने डिफरेंट तरह से फ्रेंच फ्राइज़ काटे। अब हम थर्ड ब्लेड को अटैच करते हैं और ये ब्लेड जो है ये गार्निशिंग के लिए है। इसके ज़रिए से आप वेजिटेबल को इस तरह से कट करेंगे कि आप इससे डिफरेंट टाइप के ब्यूटीफुल सैलड्स तैयार कर सकते हैं। तो देखा आपने कि सैलड की गार्निशिंग के लिए जब आपने वेजिटेबल कट करनी है तो ये एक वंडरफुल ब्लेड है उसके लिए। और अब जो मैंने ब्लेड अटैच किया है ये ग्रेटिंग के लिए है। इससे आप किसी भी वेजिटेबल को ग्रेट कर सकते हैं, जैसा कि ये मैं आपके सामने खीरे को कर रही हूँ, या आप चाहें तो बेशक पोटैटोज़ को करें या अनियन को करें, कोई भी वेजिटेबल आप लें, बहुत ज़बरदस्त इसके साथ ग्रेट होगी। अभी जैसा कि मैं आपके सामने अनियन को ग्रेट कर रही हूँ और ये देखिए जी कितना ज़बरदस्त ग्रेट हुआ है अनियन इस ग्रेटर की हेल्प से। तो ये था जी मल्टी वंडर का यूज़। मैं इस तरह से जब इससे वेजिटेबल को ग्रेट करती हूँ या गार्निशिंग के लिए यूज़ करती हूँ या चिप्स वगैरह को जब मुझे जल्दी काटना होता है, मैं इसी की हेल्प से काट लेती हूँ, मेरा काम आसान हो जाता है और बहुत ज़्यादा टाइम भी सेव होता है। तो ये भी एक बहुत ही ज़बरदस्त मैनुअल चॉपर है। आपके किचन में होगा तो आपके काम को बहुत ही आसान कर देगा और आपके टाइम को बहुत हद तक सेव करेगा। और अब last but not the least हम बात कर लेते हैं इस मैनुअल चॉपर की। ये क्विक हैंड मिक्सर है, मेरे पास ये भी एनिक्स का है। इसी तरह में थ्रेड के साथ भी चॉपर अवेलेबल हैं। आप थ्रेड वाला चॉपर लें या ये लें, दोनों काफ़ी अच्छा काम करते हैं। इनके ब्लेड्स भी काफ़ी तेज़ हैं और आप इज़िली वेजिटेबल को इनकी हेल्प से चॉप कर सकते हैं। इस चॉपर के साथ ये कुछ एसेसरीज़ भी अवेलेबल हैं। इसको आप एग बीटिंग के लिए या कॉफ़ी बीटिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। कॉफ़ी इससे बहुत ही ज़बरदस्त बीट होती है, आगे मैं आपको दिखाऊंगी। साथ में ये इसके एक पीलर भी प्रोवाइड किया गया है और ये बास्केट है जिसको आप यूज़ कर सकते हैं वेजिटेबल्स को ड्रेन करने के लिए। ये भी आगे मैं आपको दिखाऊंगी। और ये ब्लेड्स के लिए प्रोटेक्टिव कवर्स हैं। अभी मैं आपके सामने इसका डेमो भी दूंगी, लेकिन फ्रेंड्स अगर आप चैनल पे न्यू हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो थम्स अप दें और बेल आइकन को पुश कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। अभी जैसा कि आपके सामने मैंने कुछ वेजिटेबल्स डाली हैं और इनको मैं चॉप करूंगी। ये बहुत ही अच्छा चॉप करता है जो सॉफ्ट वेजिटेबल होती हैं, लेकिन अगर हार्ड वेजिटेबल हों जैसा कि गाजर वगैरह तो वो इसमें चॉप करना थोड़ा मुश्किल हो जाती हैं। लेकिन प्याज, खीरा, गोभी वगैरह को ये बहुत ही ज़बरदस्त चॉप करता है। अगर आपने कचूमर सैलेड तैयार करना हो तो उसके लिए ये बहुत ही बेस्ट है।
और ये जो इसके साथ बीटर अवेलेबल है, इसको यूज़ करते हुए मैंने कॉफ़ी बीट की थी और बहुत ही ज़बरदस्त कॉफ़ी इसके साथ बीट होती है। इसकी वीडियो मेरे चैनल पे मौजूद है, आप देख सकते हैं। और ये देखें कितनी अच्छी कॉफ़ी बीट करता है ये।
अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि धनिया या पुदीना वगैरह को अगर आपने ड्रेन करना हो वॉश करने के बाद, तो वो भी इसमें बहुत ही अच्छे से ड्रेन होते हैं। ये देखिए, अभी मैंने धनिया को इसमें डाला है, इसको मैंने वॉश किया हुआ था, इसमें पानी मौजूद था और इसने इसको बहुत अच्छे से ड्रेन कर दिया है और सारा पानी इसमें से निकाल दिया है।
तो इस तरह जब हम वॉश करने के बाद इनको ड्रेन करके फ्रिज में रखेंगे तो ये ख़राब नहीं होंगे। इसमें थ्रेड के साथ एक मिनी चॉपर भी मिलता है, उसको आप बिल्कुल मत ख़रीदिएगा, वो बहुत बेकार है और कोई भी फंक्शन नहीं करता। मैंने उसको ख़रीदा था और वो बिल्कुल मेरे लिए यूजलेस है। फ्रेंड्स, ये हैं मेरे किचन में मौजूद मैनुअल चॉपर्स। मैं इनको यूज़ करती हूँ और जहाँ मेरा काम आसान होता है वहीं मैं अपना टाइम भी सेव करती हूँ। आप इनमें से कोई भी बाय करें, ये सारे बहुत ही बेस्ट हैं। मुझे उम्मीद है कि मेरा ये रिव्यू और डेमो आपके लिए यूज़फुल रहेगा और आपको भी अगर मैनुअल चॉपर बाय करना है तो आपको बाय करने में आसानी रहेगी।
फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपके लिए यूज़फुल रही हो तो थम्स अप दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को पुश कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे कुछ मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस के साथ। अल्लाह हाफिज़।